राम राम भाई सभी साथियों को, जितने भी अपने Haryana CET Mains की तैयारी करने वाले भाई बहन सभी को राम राम। Haryana CET Mains 2023 के लिए इस वीडियो में हम बात करेंगे ग्रुप छप्पन की जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो कितनी रह सकती है। चार गुणा में आने के लिए कैटेगरी वाइज बिल्कुल डिटेल में हम चर्चा करेंगे। उससे पहले आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और साथ में एक अपडेट और है आप सभी के लिए, मैंने अपने टेलीग्राम चैनल के ऊपर The Burning Study अपना टेलीग्राम चैनल है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर वहां से ज्वाइन नहीं हो पाता है तो सिंपली आप टेलीग्राम पे सर्च भी कर सकते हैं। वहां पे जाने के बाद में आपको यहाँ पर देखो पिन किया हुआ मिलेगा। यहाँ पे मैंने तीन क्विज है ना पिन कर रखी हैं। एक तो हरियाणा जीके की है, लगभग तीस क्विज हैं, कंप्यूटर की लगभग दस क्विज हैं और हरियाणा करंट अफेयर 2023 की यहाँ पे पांच क्विज हैं। तो ये मैंने यहाँ पर डाल दी हैं, जाके अपनी तैयारी जो है वो आप इंप्रूव कर सकते हो और कम टाइम में ज़्यादा मटेरियल यहाँ से पढ़ सकते हो। अब बात कर लेते हैं भाई कट ऑफ की। देखिए अगर हम कट ऑफ की बात करें तो ये डाटा जो है ना, जो आप देख पा रहे हो स्क्रीन के सामने, इसका बहुत बड़ा रोल है। ये सिर्फ आपको समझाने के लिए है कि इस डाटा को बेस मान के मैंने ये कट ऑफ बनाई है। एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, बिल्कुल जो फाइनल कट ऑफ है वो तो HSSC ही जारी करेगी, लेकिन एक आपको आइडिया लग जाएगा कि इतने नंबर तक हमारा नंबर जो है वो आ सकता है। अब देखिए भाई, अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो 60 प्लस जो बच्चे हैं ना यूआर के, 18,400 बच्चे हैं, ये आउट ऑफ 95 है। ध्यान दीजिएगा, मैं पूरी कट ऑफ बताऊंगा, आउट ऑफ 100 कितनी जा सकती है, लेकिन ये जो डाटा है ना ये अभी 95 में से है भाई, ठीक है। बाद में इसको मैं चेक करके आपको थोड़ा बता दूंगा। अब देखिए अगर 60 प्लस बात करें तो यूआर के 18,400 बच्चे हैं, ईडब्ल्यूएस के 9,000 हैं, एससी के 4,000 हैं, बीसीए के 7,200 हैं, बीसीबी के 7,500 हैं। अब देखिए ये बच्चे ऐसे हैं जो टोटल जो 60 नंबर से ऊपर ले रखा है पिचानवे में से। अब बात करें तो इसमें सबसे मेन ग्रुप जो है ना छप्पन, वो ग्रेजुएशन वालों के लिए है। तो कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जिसने ट्वेल्थ पास की होगी या फिर फर्स्ट ईयर में होंगे या फिर सेकंड ईयर में होंगे या फिर फाइनल ईयर के एग्जाम दिए होंगे, उनका रिजल्ट नहीं आया हो, या फिर डिप्लोमा वाले भी हो सकते हैं, आईटीआई वाले भी हो सकते हैं, तो अलग अलग हो सकते हैं ना। तो यहाँ पे क्या है, दो क्राइटेरिया माना है। एक तो सिक्सटी परसेंट मान लिया कि भाई ग्रेजुएट है, जितने भी बच्चे हैं ना जिन्होंने एग्जाम दिया है उसमें एक क्राइटेरिया तो ये है कि साठ परसेंट मान लेते हैं ग्रेजुएट हैं। एक हमने कैलकुलेशन की है सत्तर परसेंट के ऊपर, साठ सत्तर परसेंट के बीच में ही मिलेगा, इससे ज़्यादा या इससे कम मिलने के चांसेस ना के बराबर हैं, तो इसलिए दोनों मैंने यहाँ पे मान लिए हैं। देखिए अगर बात करें यूआर का साठ परसेंट करें तो यहाँ पे ग्यारह हजार चालीस कैंडिडेट बनते हैं। अगर सत्तर परसेंट करें तो बारह हजार आठ सौ अस्सी कैंडिडेट बनते हैं। अगर हम ईडब्ल्यूएस की बात करें तो यहाँ पे जो बच्चे बनते हैं ये साठ परसेंट के हिसाब से पाँच हज़ार चार सौ और यहाँ पे सत्तर परसेंट के हिसाब से करोगे तो सात हज़ार तीन सौ। एससी की बात करें तो चौबीस सौ से अट्ठाईस सौ, तो ये है भाई आपका चौबीस सौ से लेकर अट्ठाईस सौ। अगर हम बात करें बीसीए की तो यहाँ पे चार हज़ार 320 से लेकर 5040 के बीच में बच्चे होंगे। इसके अलावा बीसीबी की मैं बात करूँ तो यहाँ पे जो डाटा हो 4500 के से लेकर 5250 के बीच में यहाँ पे डाटा मिलेगा। अब ये तो आपको समझ में आ चुका होगा कि ये इतने के आसपास बच्चे हैं जो कि ग्रेजुएशन में 60 नंबर से ऊपर लेके अपना स्कोर ऑब्टेन कर रखा है। अब देखिए, अगर हम बात करें तो ये देखिए भाई वैकेंसी कितनी है, तो वैकेंसी यहाँ पे यूआर की 2343 है, ईडब्ल्यूएस की 406 है, एससी की 1170 है, बीसीए की 899 है, बीसीबी की 529 है। अब इनका क्या है, लगभग चार गुना होगा। क्यों? वैकेंसी यहाँ पे 40 से ज्यादा ही है सभी में लगभग, तो यहाँ पे चार गुना ही आएगा। तो चार गुना की अगर बात करें तो 9572 बच्चे तो होंगे यूआर के लिए। ईडब्ल्यूएस की अगर बात करें तो 1624 बच्चे होंगे यूआर मतलब ईडब्ल्यूएस के लिए। अगर हम बात करें एससी की तो एससी के लिए 4680 बच्चे बुलाएँगे एससी के लिए। बीसीबी की मैं सॉरी बीसीए की अगर बात करूँ तो 3596 बच्चे बुलाएँगे बीसीए के, और बीसीबी की मैं बात करूँ तो 2116 के आसपास बच्चे बुलाएँगे मतलब बीसीबी के लिए। तो ये वो डाटा है जो चार गुना के एग्जाम देंगे, ये बच्चे बुलाए जाने हैं हर कैटेगरी के अकॉर्डिंग। ध्यान दीजिएगा, एक मैं आपको बात क्लियर कर देता हूं, जो बच्चा जिन्होंने अगर बीसीबी में फॉर्म भरा है, ध्यान दीजिएगा इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, बीसीबी में फॉर्म भरा है ना, जो कैटेगरी बीसीबी में है तो उसको बीसीबी में ही काउंट किया जाएगा, बेशक उसका स्कोर इक्यासी नंबर क्यों ना रहा हो, मतलब चाहे वो टॉपर ही क्यों ना हो, उसकी जो अभी स्टार्टिंग में जो आपको चार गुना बुलाना है ना, उसमें वो बच्चा जो है वो अपने बीसीबी कैटेगरी में ही काउंट किया जाएगा, क्योंकि ये क्या है, रिजर्वेशन पॉलिसी बन चुकी है एक तरीके से, चार गुना छांटने हैं तो वो उसी कैटेगरी के छांटने हैं जिस कैटेगरी में उस बच्चे ने अप्लाई किया था। तो यहाँ पे अगर बीसीबी में अगर आपने फॉर्म भरा है और आपका स्कोर मान लीजिए आप टॉपर हो, 83 मार्क्स था, तो आप चाहे टॉपर ही क्यों ना हो, आप जो सीट वो एक बच्चा जो चार गुना में जो बच्चा आएगा ना, वो आपको बीसीबी की ही काउंट की जाएगी, ना कि आपको जनरल में भेजा जाएगा। ये बात ध्यान दे लीजिएगा, क्योंकि ये पॉइंट जो है वो क्लियर हो चुका है बिल्कुल, और पहले भी क्लियर था, मैंने पहले भी आपको वीडियो में बताया था, लेकिन उस टाइम पर कुछ बच्चे बोले कि ऐसा नहीं होगा। कल का चेयरमैन साहब का इंटरव्यू देखा होगा आपने, आपको समझ में आ चुका होगा, क्योंकि हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन आज तक जितनी भी भर्तियां करते आया है उसमें इसी तरीके से अपना फॉलो मतलब पैटर्न जो है वो फॉलो किया है। अब बात करें तो भाई देखिए, यहां पे अगर बात करें तो ये चार टाइम्स के स्टूडेंट हैं, और ये जो कैंडिडेट हैं ग्रेजुएट वाले 11,040 हो सकते हैं या फिर 12,880 हो सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कट ऑफ की। देखो, अगर मान लीजिए 60% बच्चे ही ग्रेजुएट हैं तो ये जो बुलाने तो है नौ हज़ार पाँच सौ बहत्तर, लेकिन हमारे पास है ग्यारह हज़ार चालीस। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए ना तो भाई ये इकसठ नंबर के आसपास कट ऑफ जा सकती है यूआर की। अभी ये फाइनल कट ऑफ नहीं है, मैं बिल्कुल डिटेल में बिल्कुल लास्ट में बताऊंगा सब कुछ, आप सिर्फ समझ लीजिए। अब देखिए, अगर यहाँ पे 1624 बच्चों को बुलाना है, हमारे पास में 5400 बच्चे हैं। इसके लिए मैंने 70 परसेंट जो 70 से ज़्यादा नंबर वाले हैं ना, मैंने उनको देखा था, तो उसके हिसाब से यहाँ पे कट ऑफ बनी थी पैंसठ नंबर के आसपास। अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे एससी के 4680 बच्चे बुलाने हैं, हमारे पास अप्रोक्सीमेट 2400 बच्चे हैं, तो हम क्या करेंगे, कट ऑफ डाउन जाएगी, तो डाउन कितनी, साढ़े छप्पन नंबर के आसपास। अगर हम बात करें तो यहाँ पे हमें तीन हज़ार पाँच सौ छियानवे बच्चे बुलाने हैं, हमारे पास में चार हज़ार तीन सौ बीस है, तो यहाँ पे कट ऑफ जो है वो बासठ नंबर के आसपास। अब बात करें फोर टाइम्स की, यहाँ पे तो बीसीबी में इक्कीस सौ सोलह बच्चे बुलाने हैं, हमारे पास में पैंतालीस हैं, पैंतालीस सौ हैं, तो यहाँ पे बीसीबी के लिए चौंसठ के आसपास। ये तो तब है जब साठ परसेंट ग्रेजुएट हैं, लेकिन हो सकता है सत्तर परसेंट ग्रेजुएट हो, तो इस केस में क्या होगा, इस केस में जो अगर देखोगे ना आप, तो लगभग दो नंबर की जो है ना वो आपकी बढ़ोतरी दिखाई देगी। यहाँ पे बच्चे क्या ज़्यादा हो गए तो लगभग दो नंबर बढ़ जाएंगे भाई आपकी, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो गया है, ये सिक्सटी सेवन के आसपास हो जाएगा, ये आपका कितना फिफ्टी एट पॉइंट फाइव के आसपास बन जाएगा, और ये आपका सिक्सटी फोर के आसपास, और ये आपका सिक्सटी सिक्स के आसपास। ये अभी आपकी कट ऑफ नहीं है, ध्यान दीजिएगा, ये आपकी आउट ऑफ 95 बताई है। अब देखें तो काफी बच्चे ऐसे हैं जिनको क्या है पांच नंबर मिले हैं प्रीलिम्स में, ठीक है, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे भी हैं, ठीक है, जिनको नहीं मिले हैं। लेकिन ये बात आपको पता है कि पांच नंबर मिलने वाले बच्चे हैं वो ज्यादा हैं और ना मिलने वाले बच्चे कम हैं। तो हमने एक एवरेज स्कोर माना तीन, तीन नंबर हमने माना कि तीन नंबर तो सभी को मिल गए होंगे एवरेज, क्योंकि काफी बच्चे ऐसे होंगे इसके मान लीजिए पचपन नंबर है उसके सीधे साठ हो गई। एक बच्चा ऐसा भी होगा जिसके अट्ठावन नंबर है उसको पांच नंबर नहीं मिले तो वो अट्ठावन पे भी रह गया। तो हमने एक बेस स्कोर सिर्फ तीन नंबर जोड़े हैं उस कट ऑफ के लिए। तो देखिए भाई, अगर हम कट ऑफ देखें ना तो ये जो कट ऑफ है ये फाइनल रह सकती है। ये जो है आपकी अगर यूआर में अगर आपका जो स्कोर है चौसठ से लेकर सड़सठ के बीच में बन रहा है तो आपका एडमिट कार्ड आने के चांसेस जो हैं वो लगभग पूरे हैं। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो यहाँ पे अड़सठ से सत्तर के बीच में, एससी की बात करें 59.5 से लेकर 61.5 के बीच में, बीसीए के लिए बात करें तो पैंसठ से लेकर सड़सठ के बीच में, बीसीबी की मैं बात करूं तो 67 से 69 के बीच में। तो ये एक आइडिया है अप्रोक्सीमेट, इसके आसपास अगर आप वेरी कर रहे हो तो आपका जो है वो एडमिट कार्ड जो है वो आ जाएगा। हो सकता है इससे एक नंबर कम चली जाए, हो सकता है इससे एक नंबर ज्यादा चली जाए, लेकिन एक अप्रोक्सीमेट आइडिया मैंने आपको बता दिया है कि ये डाटा है, इसके अकॉर्डिंग जो है अगर आउट ऑफ हंड्रेड में आपके मार्क्स हो इतने बन रहे हैं ना, तो आप कहीं ना कहीं ग्रुप छप्पन का एग्जाम दे पाओगे। तो ये बिल्कुल डिटेल में मैंने एनालिसिस किया था, उसके बाद में ही ये मैंने आपके लिए वीडियो बनाई है। साथ में ही आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, और जिस भी ग्रुप की कट ऑफ आपको देखनी है या जाननी है तो आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, अगली वीडियो में मैं उसकी कट ऑफ भी बता दूंगा। साथ में ही अपना टेलीग्राम चैनल मैं दोबारा बता देता हूँ, यहाँ पे मैंने क्विज डाल रखी है अपनी सारी, हरियाणा करंट अफेयर की, हरियाणा जीके की और कंप्यूटर की। अभी टेलीग्राम चैनल है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से आप ज्वाइन कर लीजिए। ज्वाइन करने के बाद में आपको यहाँ पे पिन की हुई मिल जाएंगी, तो आप जो है वो अपनी स्टार्ट दिस क्विज पे क्लिक करके अपनी क्विज जो है दे पाओगे। तो ये सब कुछ मैंने आपको बता दिया है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you so much.